नमस्कार, मैं अभिनय आप सबका Abhinay Maths पे स्वागत करता हूं। कैसे हैं दोस्तों? बहुत जल्दी हम मिलने वाले हैं एक तारीख को प्री के बैच में, जो यूट्यूब पे सबके लिए फ्री होगा, और दो तारीख को मेंस के बैच में, वो भी सबके लिए फ्री होगा। जो बच्चे पेड कोर्सेज अफोर्ड नहीं कर सकते उन बच्चों के लिए हमेशा हम कोर्स लेके आते हैं। हम समझते हैं देश के हालात को, उन गांव के बच्चों के हालात को, जो कि दो सौ या सौ रुपये भी जुटाना उनके लिए बहुत बड़ी बात होता है। तो इस बात को शेयर करते रहिएगा कि बैच आ रहा है, और इन बैच के नाम भी जैसे पहले ए टू जेड था, इसी तरीके से कोई बहुत खूबसूरत नाम होने वाला है, नाम मैं दे दूंगा। तो मैं एक सवाल लेकर आया हूं आपके लिए। जो बच्चे अभी प्री में उतना अच्छा नहीं कर पाए, अभी जिन्होंने तैयारी स्टार्ट की है, उनके लिए मैं लेके आ रहा हूं स्ट्रेटेजी क्लास अभी दस बजे रात में, अभी यानी कि एक घंटे बाद दस बजे अनअकैडमी Live SSC channel पे आना ना भूलें, लिंक डिस्क्रिप्शन में। देखिए ध्यान से, बहुत ध्यान से समझिए। मैं क्या कर रहा था, ऐसा सवाल बार बार आता है WORK&WAGES पे, ये सवाल मैंने प्री से ही उठाया है। जब कभी ऐसा सवाल आता है तो हर सवाल में जरूरी नहीं है कि हम आ, ऐसा करें कि आ, जो है एलसीएम ले ही लें। कई बार क्या होता है कि बहुत टिपिकल डिजिट भी इस तरीके के सवालों में आ जाते हैं, बहुत टिपिकल डिजिट आ जाते हैं, और जब हम ऐसे सवालों को फ्रैक्शन से करते हैं तो बहुत बहुत बेहतर होता है करना। जैसे एक सवाल ये दिया हुआ है आपके सामने, सुमित और पुनीत एक कार्य को दस और पंद्रह दिन में करते हैं, तीन दिन तक इन्होंने काम किया एक साथ, फिर अशोक की सहायता से कुल पांच दिन में खत्म किया, और इन्होंने पूछा है कि अशोक का हिस्सा बताओ। ये सवाल हमेशा आता है और बहुत अलग अलग लेवल पे ये आते हैं। तो मैं ये कहता हूं कि जब हमें पता है कि इन सबने पांच पांच दिन काम किया है, अगर इन्होंने पांच दिन काम किया और पहले वाला जो बंदा सुमित है, मुझसे अगर सुमित का भी शेयर पूछ ले तो मैं ये कह सकता हूं कि सुमित अगर पूरा काम दस दिन में करता है तो पांच दिन में आधा काम करेगा, उसको आधे पैसे मिलेंगे, यानी पैंतालीस सौ के आधे तो वही ले जाएगा, बाईस सौ पचास मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। अब जो दूसरा बंदा पुनीत है वो पांच दिन तक करेगा और वो एक दिन में एक बटा पंद्रह काम करता है, वो पांच दिन में वन थर्ड काम कर देगा, यानी पंद्रह सौ रुपये उसको मिलेंगे। तो जो बचा हुआ है उसको कितने मिलेंगे, उसको सात सौ पचास मिल जाएंगे। यही उत्तर है, यही उत्तर है। तो ऐसे सवाल में हमेशा जब भी ऐसा सवाल आता है, मैंने कई बार पेपर में देखा, आप अगर पिछले बार का प्री उठा के देखेंगे, अगर आप पिछले बार का प्री उठा के देखेंगे तो मैंने देखा था, पता है उसमें कैसे लिखा हुआ था, अड़तालीस डिजिट था, अड़तालीस था, बहत्तर था। अब इनके एलसीएम लेना बड़ा मुश्किल हो जाता है अपने आप। और मिलके वो तीनों उस काम को कितने दिन में कर रहे थे, I think अठारह दिन में कर रहे थे, अठारह में चौबीस दिन में कर रहे थे, मिलके वो उस काम को चौबीस दिन में कर रहे थे तीनों। और वहां भी शेयर की बात थी, तो मुझे पता लग जाती है कि यार अगर एक बंदा अड़तालीस कर रहा है तो वो चौबीस दिन में हाफ काम करेगा, जो बहत्तर कर रहा है वो वन थर्ड करेगा, तो काम हो कितना जाएगा टोटल। आप कहेंगे जी पाँच बटे छः हो गया, तो बचेगा कितना उसके लिए, एक बटा छः। ऐसे ही इस सवाल में भी यही था कि जो बंदा पाँच दिन में करेगा वो हाफ करेगा, और जो पाँच दिन में पंद्रह के हिसाब से वन थर्ड करेगा तो उसके लिए एक बटा छः बचेगा। और जो जितना काम करता है, जो जितना काम करता है उसको उतना पैसा मिलता है। अगर इसने एक बटा छः काम किया है तो इसको पैसा भी पैंतालीस सौ का एक बटा छः यानी साढ़े सात सौ मिलेगा।
तो कई बार ऐसे सवालों में जब आपको बहुत बड़ी बड़ी डिजिट दे रखी हो, मैं लेके आऊंगा वो टाइम एंड वर्क का सवाल भी, तो आप इस तरीके से सवाल एक बार जरूर निगाह लगा लें कि ये संख्या जो दे रखी है वो इनसे कटने वाली है या नहीं। अगर सीधे पता लग रहा है ये आधा काम कर रहा है तो फिर हम आगे नहीं बढ़ेंगे, ना ही हम कोई एलसीएम लेंगे, डायरेक्ट उत्तर निकालेंगे। तो एक बहुत छोटा सा वीडियो था QOD का। ऐसी छोटी छोटी चीज़ें भी आपको आनी चाहिए, इसीलिए बताना जरूरी होता है। देखते रहिए, कल फिर लेके आएंगे ऐसे ही कुछ खूबसूरत COD और QOD। तो चलो अभी मिलते हैं 10 बजे अनअकैडमी Live SSC के सेशन में। और मैंने इस महीने बहुत सारी स्पेशल क्लास भी ली, उनको भी देखिए आप। और जो बच्चे मेंस का लाइव बैच करना चाहते हैं वो यूट्यूब पे भी लाइव रहेगा, लेकिन जिनको इंटरेक्शन चाहिए, बातें करनी है, जिनको एक बैच के अंदर आके पढ़ना है, जिनको फ्री क्लासेस लेनी नहीं है, उनके लिए अनअकैडमी प्लस पे भी मैं मेंस पढ़ा रहा हूँ। 2 क्लासेस अभी हुई हैं आपके लिए, जो फ्री वाले बच्चे हैं जिनको फ्री कोर्स पढ़ना है यूट्यूब पे। कई बच्चे पूछते हैं कि सर फ्री कोर्स और इसमें क्या अंतर है, तो पहले भी मैंने बताया, अभी भी बता रहा हूँ कि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनको फ्री पढ़ना ही नहीं है, और हमें भी अलग अलग काम करने हैं, हमें तो हर जगह पढ़ाना है, हमें तो वहाँ भी पढ़ाना है, यहाँ भी पढ़ाना है, बट हमें उन बच्चों का भी ख्याल है जो बेचारे कोर्स नहीं ले पाते। तो सबके लिए समान है एजुकेशन, जो जिस तरीके से लेना चाहे ले सकता है। धन्यवाद, thank you very much, bye bye.